हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको बहुत ही सुंदर स्लीव डिज़ाइन सिखा रही हूँ, जो राजा महाराजा के कपड़ों में बनती थी। मैंने पेपर cutting करी है पहले, उसके बाद मैं फैब्रिक cutting करूँगी। देखो इस तरह से गुलाई कर ली है मैंने। ये मैंने जो डिज़ाइन, ये स्लीव डिज़ाइन बनती है, ये कट स्लीव पे बनती है। पहले हम ऑलरेडी कट स्लीव बन सूट या ब्लाउज़ बना लेंगे, तो हम जो ऊपर का शोल्डर है हमारा, उसकी हम नाप लेके तब इसको छोटी वाली गुलाई है, ये वाली गुलाई करेंगे। आठ आ रही है या छः आ रही है, उसका आधा करके इस तरह से हम इसको कर लेंगे। और मेरा ये फैब्रिक है, मैंने ड्रेस बनाई थी, उसमें से कपड़ा बचा था, मैं उसमें ये बाजू लगा रही हूँ ड्रेस में अपनी में। ये बाजू इस तरह से मैंने कपड़ा फैब्रिक ले लिया है। मुझे प्रिंटेड ही कपड़ा निकालना था, क्योंकि मुझे इसका लुक महाराजा जैसा ही देना था, इसलिए मैंने इसको प्रिंटेड ही कपड़ा लिया है। इस तरह से मैं ड्रॉ कर लूँगी। जो मैंने पेपर cutting करी है, आप सेम उसी से करना। नीचे एक साइड ज़्यादा होती है और ऊपर साइड ये कम होती है। और आधा इंच लेके मैंने इसमें कपड़े पर अलग से निशान लगाया, जिससे कि मैं सिलाई लगाऊंगी तो ये परफेक्ट इसी cutting पर मेरी आ जाए। सेम सेम जो मैंने ड्रॉ किया है, चौक चौक से निशान जो लगाए हैं मैंने, उसी पे ही cutting करूँगी मैं, क्योंकि जो मेन cutting थी मेरी पेपर पे, उससे मैं आधा आधा इंच ज़्यादा लिया है। तो इसमें जो सिलाई का कपड़ा जाएगा उसके हम ज़्यादा लेने की अब ज़रूरत नहीं है हमें। बहुत ही प्यारी डिज़ाइन बनकर आई थी मेरी स्लीव्स की ये। आप इसलिए प्लीज़ पूरी वीडियो देखें, जिससे कि आपको cutting और stitching दोनों ही अच्छी तरह से आ जाएं। बहुत ही आसान तरीके से सिखाया मैंने। ये दोनों ही स्लीव एक साथ काट रही हूँ मैं। ध्यान रखना, जो मैंने एकदम सिखाया नाप, आप इसी तरह से काटोगे एकदम परफेक्ट बैठेगी आपको। पहले हम ब्लाउज़ या सूट जो भी हम टॉप में बना रहे हों तो सोल्ड कट स्लीव तैयार कर लें, उसके बाद ये स्लीव्स लगती हैं। इस तरह से देखो मैं ऊपर से cutting कर ली। जो छोटी गुलाई cutting है, ध्यान रखना ऊपर जो शोल्डर आएगा आपका आठ या सात आएगा, जितना भी आपको होल रखना है उसमें ऊपर, उतना ही आप इस पर निशान लगाएं। अब देखो इन पलटने के लिए भी मैंने इसी फैब्रिक का यूज़ किया है, क्योंकि डबल कपड़ा की ये designs बनेगी स्लीव्स जो है। आप अगर इनर लगा रहे हो या कोई और कपड़ा यूज़ कर रहे हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अंदर की साइड आएगा वो कपड़ा। मैंने इसी कपड़े को ही यूज़ किया है, जिससे कि और सुंदर लगे designs. बहुत ही सुंदर बनकर आई थी designs. अगर आप मेरी इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रही हो तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें, बेल बटन दबाएं, जिससे कि कोई भी designs मैं आपको सिखाऊं तो उसकी आपको नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके और आप डिज़ाइन बैठ घर पर डिज़ाइनर कपड़े सीख सकें। बहुत ही लेटेस्ट नई design सिखाती हूँ मैं अपने चैनल पर, बहुत ही आसान तरीके से सिखाती हूँ। देखो इस तरह से मैं इसको स्टिच कर लूँगी दोनों साइड से।
ज़्यादा मेहनत नहीं है इस डिज़ाइन में, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लगती है, बहुत ही जल्दी बन जाती है डिज़ाइन, बहुत ही अच्छी लगती है। आप किसी में भी इसको बना सकती हैं, क्रॉप टॉप में, ब्लाउज में, सूट में। आप सबसे मेन इस डिज़ाइन का ये है फ़ायदा कि हम इस डिज़ाइन को, स्लीव्स की डिज़ाइन को किसी में भी बना सकते हैं और हर चीज़ में ये परफेक्ट बैठेगी। चाहे आप क्रॉप टॉप में बनाएं, चाहे लेटेस्ट ब्लाउज में बनाएं, पार्टी वेयर ब्लाउज में बनाएं, फेस्टिवल ब्लाउज में बनाएं, सूट में बनाएं, ड्रेस में बनाएं, आप इस डिज़ाइंस को किसी में भी बना सकती हैं। सब में परफेक्ट और बहुत ही ट्रेंडिंग इस टाइम पर ये चल रही है स्लीव डिज़ाइन। बहुत ही आसान तरीके से सिखाई है मैंने ये डिज़ाइन जो है, बहुत ही सुंदर लग रही है। आप सोच रहे हैं किस तरह से कैसे क्या बना रही है, लेकिन जब इसका फाइनल लुक देखोगी ना तो बहुत ही सुंदर बनकर आया था इसका लुक जो है। मैंने इसमें लेस यूज़ की है, आप कोई भी लेस यूज़ कर सकती हो आप इसमें। मैंने कट्स भी लगाए दोनों साइड्स। कट्स से क्या होता है कि फिनिशिंग अच्छी आती है। आप कोई भी स्टिच करें कपड़े, blouse, suits, design, blouse sleeves की कुछ कुछ भी स्टिच करें आप, हंड्रेड परसेंट कट्स लगाएं। कट से क्या होता है, फिनिशिंग आती है, बहुत अच्छा लुक आता है। अगर हम कट्स नहीं लगाएंगे तो हंड्रेड परसेंट झोल सुकड़ा हुआ ये दिखाई देता है हमारा कपड़ा, इसलिए कट्स लगाए ज़रूरी हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करें और हाँ हंड्रेड परसेंट आप इसको शेयर करें, क्योंकि बहुत ही सुंदर डिज़ाइंस बनकर आई थी। देखो मैंने अच्छे तरह से पलट लिया है फैब्रिक। अभी भी आपको लग रहा हो किस तरह से डिज़ाइन बना रही है, कैसी बना रही है, लेकिन अभी लुक बन जाएगी ना पूरी, जब इसका फाइनल लुक देखोगे आप तो बहुत ही सुंदर आया था इसका फाइनल लुक। बहुत ही ट्रेंडिंग है आजकल, बहुत ही चल रही है डिजाइंस, स्लीव्स डिजाइंस, क्योंकि सभी ज़्यादातर कट स्लीव पहनना पसंद करते हैं। लेकिन कट स्लीव में क्या है कि उनको एक डिज़ाइन चाहिए, लुक चाहिए एक नया, तो वही लुक मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ इस डिज़ाइन, इस वीडियो। देखो कितनी फिनिशिंग के साथ तैयार हुई है डिज़ाइंस। आप इस पर लेस कोई भी यूज़ कर सकती है, मोती मोती वाली लेस भी यूज़ कर सकती हो, कोई लटकन वाली लेस यूज़ कर सकती हो, मोती लटक रहे हों, या फिर आप घर पे भी इस तरह से बीच बीच में लटकन लगा सकती हो मोतियों से डिज़ाइन बनाकर। लेकिन मैं इस तरह की लेस यूज़ करी है। ये लेस बहुत ट्रेंडिंग है इस टाइम पर, बहुत ही सुंदर लगती है ड्रेस में लगाकर लेस, एकदम मार्केट जैसा लगता है इस लेस से लगाने से। आप घर पर भी इसमें मोती वगैरह लेस से यूज़ कर सकते हो आप, जो भी आप ड्रेस से मैच कर रही हो आप, सिल्वर कलर है, गोल्डन है, कॉपर है, सभी तरह की कलर्स की लेस आती हैं। आप लटकन भी लगा सकती हो, बनाकर कपड़े की भी लटकन लगा सकती हो, लेकिन इस तरह की लेस से एक अलग नया लुक आता है इस तरह से, और सेम मार्केट जैसा लगता है, हमें लगता ही नहीं। इस तरह से हम काम करेंगे अपने सूट में या जो भी ब्लाउज़ बना रहे हो आप, कि अच्छा लगे, लगेगा सेम मार्केट से ही ख़रीदा है हमने।
इसलिए मैं आपसे हर वीडियो को कहती हूँ कि आप पूरी वीडियो देखा करो, क्योंकि कुछ ना कुछ मैं इसमें वीडियो के बीच में टिप्स भी देती जाती हूँ सिलाई से संबंधित। पता नहीं कौन सी बात इसमें मिस हो जाए आपसे। अगर आप नए हो तो आप हंड्रेड परसेंट पूरी वीडियो देखा करो, जिससे कि आपको पूरी तरह अच्छी तरह से डिज़ाइन समझ में आए और क्लियर अच्छी तरह से समझ में आए, जिससे कि आपको कोई परेशानी ना हो। अगर आप कोई भी चीज़ नया सीखना चाहती हो तो आप प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में आप मुझे मैसेज कर सकती हो। मैं उसको चीज़ को सिखाने की आपको पूरी कोशिश करूँगी और इसकी वीडियो भी आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगी। देखो इस तरह से मैं इसको लगा दूँगी इसमें। जो मैं एक सेंटर में इसमें कट लगाऊँगी निशान चौक से, जिससे जिससे कि जो मेरा शोल्डर जॉइंट किया है मैंने सूट का, वहाँ पर ये निशान बीच में आए और इधर उधर मैं इसको जॉइंट कर दूँगी दोनों साइड से। बीच में एक होल आ जाएगा अच्छी तरह से। आप अगर फ़र्स्ट टाइम कर रहे हो इस तरह से cutting stitching तो आप सुई धागे से कच्चा कर लें इसको या पिन से सेट कर लें, इससे कि आपका ऊपर नीचे ना हो ये। इस तरह से आपको सेट करना करना है आपको, जिससे कि हमारा एकदम बीच में सेंटर में आए, जब हम इसको पहने तो शोल्डर पर हमारे पे अच्छी तरह से सेट हो जाए ये। आप इस तरह से दोनों साइड इसमें सिलाई लगा लेंगे हम। मैंने अपने चैनल पे बहुत ही सुंदर सुंदर स्लीव्स डिज़ाइन सिखाई हैं, बॉटम डिज़ाइन सिखाई हैं। आप मेरे चैनल पर जा सक, जाकर देख सकते हो। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप प्लीज़ जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन दबाएँ, जिससे कि आपको नई से नई designs, bottom designs, pant designs, sleeve designs आपको मिलती रहें टाइम से टाइम, और आप अच्छी से अच्छी अपने लिए ड्रेस बना सकें, स्पेशल ड्रेस बना सकें अपने लिए। बहुत ही सुंदर डिज़ाइंस बनकर आई थी ये भी। मैंने कट स्लीव में भी सिखाया है और फुल स्लीव्स में भी, एल्बो स्लीव तक भी सारी डिज़ाइन सिखाई है, बहुत सुंदर सुंदर। देखो कितनी प्यारी ड्रेस बनकर आई है बाजू की। मैंने इसमें बोट नेक बनाया था सूट में, सूट में मैंने डिज़ाइंस बनाई थी अपने में। मुझे तो बहुत प्यारी लग रही थी। आप प्लीज़ कमेंट करके बताएँ कि आपको किस तरह की स्लीव्स लग रही हैं, डिज़ाइंस लग रही है। देखो मैंने आपको फाइनल लुक दिखाया है इसका पहनकर, कितना प्यारा लगा, बिल्कुल सेम राज महाराजा जैसा। Thank you.